नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चानल, लर्निंग बेसिक एकनॉमिक्स विद दिच्चा मैं आज का हमारा टॉपिक है, वैल्यू आफ मनी और दी फैक्टर्स अफेक्टिंग इट मनी का मूल्य और जो फैक्टर्स उसको एफेक्ट करते हैं या उसमें परिवर्तन करते हैं उन चीजों को हम आज की वीडियो में स्टड़ी करेंगे तो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आता है वैल्यू आफ मनी क्या है बैसे तो देखे value of money के लिए कई तरीके दिये गए हैं या कई तरह से इसके meaning को explain किया गया है लेकिन जो सबसे ज़्यादा acceptable है या सबसे ज़्यादा जिसको मानने ताप राप्त है हम सिर्फ उसी अर्थ की बात यहां पर करेंगे तो यहां पर value of money से अर्थ है purchasing power of money या money की मुद्रा की क्रे शक्ती क्या है जिसके लिए हम देखते हैं कि जो money है उसकी एक इकाई में single unit में हम कितनी वस्तूओं को खरीद सकते हैं वही मुद्रा का मूल्य होता है मैं फिर कह रही हूँ उसके तीन meaning है अलग-अलग लेकिन हमें इतनी depth में जाने की जरूवत नहीं है क्योंकि जो question बनता है वो सिर्फ इसी meaning से बनता है कि मुद्रा की एक unit में हम कितनी वस्तूओं का क्रे कर सकते हैं तो यहां पर the value of money is its purchasing power that is the quantity of goods and services it can purchase तो यहां पर मुद्रा का मूल्य अच्छे से clear हो गया होगा और इसको हम यहां पर देखते हैं कि जो crash शक्ती है उसी को हम कह रहे हैं मुद्रा का मूल्य और दूसी तरफ होता है वस्तूओं का मूल्य तो एक तरफ हो गया value of money और दूसी तरफ हो गया value of products या फिर prices या उसको हम कह सकते हैं general price level तो अगर इनको हम आपस में देखें तो दोनों का बिल्कुल inverse relation होता है बोथ हा inversely related क्योंकि देखिए जब मुद्रा का जब वस्तूओं की कीमतें बढ़ती हैं तो वहाँ पर एक तरफ तो ये है उस वस्तूओं के लिए हमें पहले से ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ा ये तो वस्तूओं का मूल्य हो गया इसका मतलब है वस्तूओं का मूल्य बढ़ गया दूसरी तरफ अब उतनी मुद्रा में हम पहले से कम वस्तू को खरीद पा रहे हैं जिसका मतलब हुआ कि मुद्रा का मूले घड़ गया पहले जितनी यूनिट में हम जितनी वस्तू को खरीद सकते थे अब उतना हम नहीं खरीच सकते अब हमें जादा पैसे की जरूरत पढ़ेगी उतनी ही वस्तु को खरीदने के लिए तो यहाँ पर इसलिए इस relationship को कहा जाता है कि value of money and general price level are inversely related अगर एक बढ़ेगा तो दूसरा definitely घटेगा और अगर पहला घटेगा तो दूसरा definitely बढ़ेगा यह inverse relation इनमें हमेशा चलता है अब अगर हम देखें कि मुद्रा के मुल्ले को क्या चीज़ें प्रभावित करती हैं तो चार major factors है जिनको हमने यहाँ पर लिया है पहला आजाता है inflation हम बार बार इस चीज़ को पढ़ चुके है inflation मतलब वस्तूओं या सेवाओं के मुल्ले में consistent लगातार जो व्रद्धी होती चली जाती है इसको हम राष्ट्रिय इस तर पर देखते हैं इसको हम inflation कहते हैं अब यह जो inflation है इसमें हम में ली नहीं दोनों चीज़ों को अगर देखें तो होता है कि वस्तूओं की कीमतें बढ़ती हैं और क्योंकि वस्तूओं की कीमतें बढ़ रही हैं तो फिर मुद्रा की कीमत या value of money यहां पर घटती है नॉर्मली अगर हम देखें तो inflation एक खराब condition नहीं है क्योंकि इसमें सारे indicators जो economic indicators होते हैं वो upward movement करने लगते हैं चाहे वो employment हो या salaries हो लोगों की या मुद्रा का नहीं वस्तूओं का अगर मूले यहां पर देखा जाए तो क्योंकि सारे economic indicators positively rise करने लगत हैं तो यह खराब इस्थति नहीं है अच्छी इस्थति है लेकिन एक limit के बाद ही खराब इस्थति बनती है सिर्फ महंगाई यहां पर रहती है कि कीमत बढ़ रही है इसलिए लोगों को पहले से जादा यहां पर खर्ण करना पड़ता है लेकिन इसमें अच्छी बात है क्य हमेशा होता है excess of money ये बहुत सारे reasons से economy में हो सकता है excess of money के बहुत जादा पैसा economy में आ गया है अब ये जो पैसा है इसको अगर हम production से compare करें तो हमेशा है production से कम रहेगा क्योंकि लोगों के पास पैसा जादा है इसलिए वो demand करेंगे चीजों की लेकिन production यहाँ पर उतना नहीं है तो यह यहाँ पर imbalance economy में होगा demand जादा है production से और क्योंकि demand जादा है production से तो अपने आप ही prices तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे inflationary trend वहाँ पर start होगा जैसे कि मैंने कहा सारे economic indicators अब ward movement यहाँ पर करिंगा और indicators को अगर हम देखें तो यहाँ पर production जादा होगा production अगर जादा हो रहा है economy में तो employment भी obviously जादा लोगों को मिल रहा है अब क्योंकि जादा लोगों को रोजगार मिल रहा है तो यहाँ पर income भी लोगों को जादा मिल रही है अब क्योंकि लोगों के पास income जादा है तो demand जादा है लेकिन थोड़ा से negative यहाँ पर यह है क्योंकि सभी चीजों की prices बढ़ रहे हैं तो cost of production भी बढ़ता है जैसे यहाँ पर rate of interest जादा हो जाएगा, raw material के prices जादा हो जाएगे, मजदूरी जादा हो जाएगी तो cost of production बढ़ जाएगा यहाँ पर लेकिन क्योंकि सब चीजों positive हैं यहाँ पर employment, production, income, demand तो यह बहुत जादा matter नहीं करेगी जब तक की बहुत जादा नहीं हो जाती है और main हमारे indicators यह थे ही कि high prices महंगाई तो बढ़ती है ना inflation में लेकिन value of money क् opposite direction में move करती है तो low value of money अब इसको और एक बार हम देख लेते हैं देखो यह हमने मान लिया एक balance यहाँ कि equilibrium की line है economy के लिए तो यहाँ पर inflation और recession के इसाप से जो economic indicators move करते हैं जो इसको हम equilibrium की line मान लिया या हम इसे full employment भी यहाँ पर कह सकने हैं जैसे उपर की तरफ जब हम जाते हैं तो यहाँ पर inflation आता है क्योंकि इस line से नीचे हमने मान लिया कि सारे economic indicators बहुत कम हैं और उपर बहुत जाता है या जैसे जैसे उपर की तरफ जाते हैं वो बढ़ते हैं तो inflation हमारी शिरू होती है full employment के बाद से full employment के बाद से यह economic indicators उपर की तरफ move यहाँ पर कर रहे हैं और यहीं पर prices भी बढ़ रहे हैं और यह inflation का मतलब है कि यह चीज़ों उपर की तरफ जा रहे हैं prices है production है सब चीज़ों उपर की तरफ बढ़ रहे हैं employment है demand है यह सब क्यूंकि बढ़ रहे हैं और एक extreme तक यह यहाँ पर कर रहे हैं इसको इसे इन्फ Lesson को डिटे से कर रहे है इसके बाद और हम इसको explain करना चाहें तो inflation means that your money would not buy as much today as you could yesterday obviously हमें हमेशा पहले से ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है same product के लिए और inflation को normally हम annual percentage के basis पर calculate करते हैं या simply कि कितना percent price में increase हुआ है हला कि calculate करने के methods होते हैं proper जो economic के level पर किये जाते हैं consumer price index है wholesale price whole price index है तो उसके basis पर हम करते हैं पर अभी हम उस depth में नहीं जा रहे हैं अब हम यहाँ पर आते हैं दूसरे factor पर पहला factor हो गया हमारा inflation और second हो जाता है deflation deflation inflation का बिल्कुल opposite है यहाँ पर जैसे जो inflation था उसका opposite चलेगा inflation में prices बढ़ रहे थे और deflation का मतलब है यहाँ price घट रहे हैं इसको हम मुद्रा संकुचन कहते हैं तो यहाँ prices घट रहे हैं क्योंकि एकनौमी में currency की quantity कम हो गई है और क्योंकि prices घट रहे हैं तो value of money बढ़ रहा है अब हम कम पैसे में पहले से ज़्यादा सामान खरीज सकते हैं क्योंकि value of money यहाँ पर बढ़ गया है तो यहाँ पर अगर हम देखो point wise को देखे तो price level घट जाता है decrease in the general price level और negative inflation rate वहाँ पर तो inflation बढ़ रहा था न लिकन यहाँ deflation बढ़ा है और क्योंकि एकनॉमी opposite direction में move करें तो सारे economic indicators भी opposite जाएंगे यह भी ध्यान रहे हैं employment हो या income हो कोई भी चीज़ हो GDP हो country की तो यहाँ पे the value of money will increase और क्योंकि परस्तूओं के मुल्य घट रहे हैं तो मुद्रा का मुल्य बढ़ रहा है और जो negative और stagnant economic growth economic growth यहाँ यहाँ तो रुख जाएगी या opposite direction में जाएगी और इसी लिए हम इस इकनॉमी को एक stagnant declining economy कहते हैं इसके example मैंने हाँ पर जैसे लिखे हुए great depression या Japanese economy में आया था great depression क्योंकि पूरे word से ही एक तरह से related था तो इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं यह 1929-30 में आया था जिसमें की हम देखते हैं कि British rule था ज्यादतर countries के उपर तो starting तो इसका जो central point था वो Europe ही था लेकिन इसमें पूरे word को effect किया था यहाँ पर इनोने industrialization कर लिया बहुत जादा यहाँ पर production हो गया अब क्यूंकि बहुत जादा production है तो एकदम से इतना जादा करने के बाद वो production बेचना संभव नहीं है क्योंकि demand थोड़ा बहुत बढ़ाई जा सकती है एकदम से इतनी नहीं बढ़ाई जा सकती कि पहले जो चीज हादों से बढ़ाई जारी है उसको अब हम मशीनों से बना रहे है industries में बना रहे है तो production तो कई गुना बढ़ गया कई गुना क्या मतलब कई सो गुना production यहाँ पर बढ़ गया जिसको बेचना एकदम से संभव नहीं था और जब वो नहीं बिखा तो production यह तो कम करना पड़ा या बंद करना पड़ा production कम करने का मतलब था कि लोग unemployed हो गए unemployed होने का मतलब है कि अब income भी करने उन लोगों को और कम मिलेगी income कम मिलने का मतलब है कि अब वो demand बहुत कम करेंगे तो जितनी demand पहले थी अब उससे भी कम हो गई अब सामान और भी नहीं बिख रहा है और नहीं बिखने का मतलब है फिर से production को या और कम करना पड़ेगा या फिर बंद करना पड़ेगा तो एक chain reaction की तरह start हो गया जिसके बाद लगा था जो उसके results देखने को मिल रहे थे वो यही थे कि production बंद production बंद हुआ तो unemployment और जादा बढ़ गया unemployment बढ़ गया तो लोगों की पास income और भी कम मिली income कम मिलने का मतलब है वो demand नहीं कर सकते तो इतनी भयाव है स्थिती उस समय भारत में या कहना चे पूरे word में हो चुकी थी कि एक तरफ तो गोदामों में हर जेगे सामान भरा पड़ा है production किया हुआ जो कि बिक नहीं रहा है जिसको बेचने के लिए बहुत सारी कोशिश है कर रहे हैं बिक नहीं रहा है दूसरी तरफ जनता है जिसे उस सामान की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और वो फिर भी उसे नहीं खरीद पा रहे है क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है और ऐसा नहीं है कि वो सामान महंगा है सामान बहुत सस्ता है और इवन लास में तो यह सिती थी कि जो manufacturing cost थी production कि उससे भी बहुत ज़्यादा सस्ता उस सामान को बेचा जा रहा था लेकिन उसके बाद भी वो नहीं बिक रहा था क्योंकि लोगों के पास उतने भी पैसे नहीं थे तो यह सबसे बड़ा depression जो कभी आया यह 1929 में था इसलिए इसको the great depression कहा जाता है तो चीज़ें वही है production जादा है और currency कम है और उसी का chain reaction एक तरीके से इतना जादा उस समय हो चुका था एक बार इसको भी हम इस तरह से देख लेते हैं देखे deflation का मतलब है shortage of money या excess of production या दोनो या तो production बहुत जादा हो गया है या पैसा बहुत कम है एकनावी में जिसकी वज़े से value of money बढ़ गया है और चीज़ें महेंगी sorry, चीज़ें सस्ती मिल रही है इसकी वज़े से फिर हम देख रहे हैं क्योंकि shortage of money है या employment कह सकते हैं कम है लोगों के पास या उनके पास income कम है पैसा कम है तो overall यहां पर हम देख रहे है in short demand कम हो जाती है demand कम है और production बहुत ज़ादा है अब क्योंकि production demand से ज़ादा है तो क्या होगा वहाँ पर prices कम हो जाएंगे production ज़ादा है बेचने के लिए क्या करना पड़ेगा prices को कम करना पड़ेगा और यहां से सारे economic indicators downward movement start कर देते हैं क्योंकि सामान वही नहीं भिकरा है तो और ज़ादा production करने का तो कोई sense है ही नहीं तो यहां पर यह तो production बंद कर दिया जाएगा या फिर कम कर दिया जाएगा तो low production अब क्योंकि production कम किया गया है तो unemployment बढ़ेगा यानि कि employment कम हो जाएगा लोगों को रोजगार कम मिलेगा अब जब लोगों को रोजगार कम मिलेगा तो यहां पर income लोगों की बहुत कम हो जाएगी अब क्योंकि income यहां पर कम है तो वो demand कम करेंगे demand कम करेंगे तो यहां पर prices घट जाएगे प्राइस यहां पर कम होने लगते हैं इसलिए इसे डिफलेशन या मुद्रा संकुचन कहते हैं इसी को यही आगे जाकर मन्दी में कनवर्ट हो जाता है तो यहां पर देखें क्योंकि प्राइस कम है यानिकि प्राइस ऑफ गोड्स या प्रोड़क्स तो वैल्यू अफ मनी से जाएगी हाई वैल्यू ऑफ मनी यहां पर देखने को मिलेगा और जो अच्छी चीज़ यहां पर होती है वो होती है कोस्ट ऑफ प्रोड़क्शन यहां कम हो जाता है क्योंकि सबीचिजों के फ्राइस घट रहे हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोड़क्शन भी घट जाएगा यान इसको हम यहाँ पर अगर देखें इस curve के हिसाब से तो deflation आता है यहाँ पर जो यहाँ पर equilibrium की स्थिती है या normal condition अगर हम economic की देखें यह है तो यहाँ पर जहां से यह economic indicators downward movement start कर रहे हैं एक limit के बाद अगर इसके उपर है वहाँ तक तो ठीक है लेकिन अगर इसके नीचे downward movement कर रहे हैं जिसको हम कह सकते हैं कि employment घट रहे है, demand घट रही है, सब चीज़ यहाँ पर downward movement कर रहे है तो यह जो condition है, यह deflation की condition होती है थाड़ आता है, reflation अगर आपको inflation और deflation अच्छे से समझ में आ गए है, तो यह बहुत असानी से आ जाएंगे देखिए, वो जो दोनों condition थी, inflation और deflation वो अपने आप economy में आती है और अपने आप economy को effect करती है, दोनों ही एक limits के से जादा हो जाए तो एकनौमी के लिए बहुत घातक या harmful या alarming situation होती है लेकिन अगर comparatively कहा जाए कि जादा खतरनाक क्या है तो हर इस्थिती में deflation ही जादा खतरनाक इस्थिती होती है inflation भी हम बहुत अच्छी नहीं कहा सकते हैं लेकिन यहाँ पर यह अच्छी इसलिए है comparatively क्योंकि यहाँ पर production बढ़ रहा है यहाँ पर employment बढ़ रहा है यहाँ पर income बढ़ रही है तो चीज़ें कितनी भी महांगी क्यों न हो जाए लोग उन्हें खरीदने में सक्षम होते हैं लेकिन अगर हम deflation की बात करें तो यहाँ पर जब employment ही नहीं रहेगा आजाते हैं deflation जो condition है वो government द्वारा या कोई भी जो administrative authority है उसके द्वारा economy को वापस track पे लाने की condition होती है देखें deflation is the act of stimulating the economy by increasing the money supply क्योंकि जब deflation बहुत जादा बढ़ चुका है या कहना चाहिए मंदी की स्थती आचुकी है तो वापस उसमें कुछ ऐसी मुद्रा प्रसार करके ज़्यादा circulation of money करके वापस inflationary trend को start करने की कोशिश की जाती है जिससे की economy मंदी से निकल कर वापस track पर आ पाए देखें by increasing the money supply क्योंकि मंदी में क्या होता है quantity of money बहुत कम हो जाता है तो एकनौमी में पैसे को बढ़ाया जाता है और by reducing taxes क्योंकि tax government कम लेगी तो भी एकनौमी में पैसे जादा रहेगा तो इस तरह की जो steps हैं वो सब लिये जाते हैं परपर सिर्फ एक है कि एकनौमी में flow of money जादा बना रहे, circulation में money जाता रहे जिससे की मंदी की स्थिती वापस normal हो सके तो deflation means a stop और a reverse of a deflationary situation deflation से एकनौमी को उबार के वापस inflationary trends को start करना अगर हम graph में देखें तो ये condition यहाँ पर बनती है deflation में एकनौमी में सारे indicators या downward movement कर रहे हैं लेकिन extreme तक पहुंचते पहुंचते सिती बहुत खराब हो गई अब यहाँ पर government जो initiatives ले रही है flow of money को बढ़ा के जिससे की वापस employment बढ़ना शुरू हो production बढ़ना शुरू हो तो यहाँ पर जो लोगों के पास पैसा जादा है जिससे की demand बढ़े और demand जब बढ़ेगी तो यह indicators वापस positive direction में move करना start कर पाएंगे तो यहाँ पर भी अगर हम देखें देखें inflation में भी यह सब चीज़ें बढ़ रही है और reflation में भी यह चीज़ें बढ़ रही है लेकिन फरक यह है कि inflation एक natural tendency यह अपने आप जो आ रही है एकनामी में और यह बहुत जादा वाली स्थिती में है लेकिन यह जो reflation है बहुत bottom point पे एकनामी है और यहाँ से उसमें upward movement लाया जा रहा है यहाँ पे intentionally या artificial तरीके से government strand को लाने की कोशिश कर रही है तो यह normal situation है और यह जो reflation है एकनामी को वापस normal condition में लाने के लिए initiatives है अगला अगर हम देखें यहाँ पे तो next आता है dis inflation देखें हमने पढ़ाए inflation और deflation अब deflation बहुत बढ़ गया तो एकनामी को हम inflationary trend की तरफ लेके जाएंगे लेकिन इसका opposite भी तो हो सकता है कि अगर inflation बहुत जादा बढ़ गया है तो वापस एकनामी को downward लेके जाना पड़ेगा क्योंकि हर चीज की अती खराब होती है उसी तरीके से inflation अगर बहुत जादा एकनामी में बढ़ चुका है तो अब government फिर हाई initiatives लेगी यह जो economic indicators है उन्हें कम करने के लिए एकनामी में flow of currency को कम करने के लिए disinflation is a decrease in inflationary rates inflation rates a decline in the rate of increase in the general price level of goods and services तो यहाँ पर इन चीजों को कम किया जाता है come in the sense कि इसमें बलकी बहुत सी जगे यह भी लिखा होता है कि negative करने की कोशिश की जाती है जिसका मतलब सिर्फ यह है कि अगर एकनामी में rate of inflation 15% है तो उसे 13% पे लाया जाएगा या 14% पे लाया जाएगा 14% पे लाने का मतलब है 1% negative हो गया सिर्फ यह ही उसका मतलब है ऐसा नहीं कि minus में जाएगी वो value उसका मतलब है rate of inflation को धीरे धीरे कम किया जाता है वापस एकनामी को track पे लाने के लिए जरूर से ज़्यादा जो inflation आ चुका है उसको कम करने के लिए जो initiatives होते है so it is the reverse of reflation reflation में हम क्या कर रहे थे inflation की तरफ लेके जा रहे थे एकनामी को और disinflation में क्या कर रहे है inflation से recession की तरफ लेके आ रहे the central bank commonly uses disinflation to describe a period of slowing inflation clear तो यहाँ पर अगर आप देखना चाहो एक बार disinflation और deflation यह दोनों बिलकुल अलग-अलग है देखो यहाँ पर इसको एक बार graph में देखते हैं यहाँ पर देखें disinflation और disinflation और deflation दोनों यहाँ पर downward movement करते हैं लेकिन जो deflation है यह भी वही चीज है कि यह एक natural tendency है जो कि अपने आप आ रही है लेकिन disinflation government initiatives लेके या strategy यूज करके लाने की कोशिश करें disinflation अपने आप आ रहा है और एक level से कम पे ले जा रहा है economy को लेकिन जो disinflation है वो boom पे economy है या क्योंकि inflation extreme हो चुका है उसे कम करने के लिए government कोशिश कर रही है और flow of currency को economy में कम कर रही है तो ये वाली जो condition है artificially लेके आ रही है government जो economy है उसको track पे लाने के लिए जबकि जो deflation है वो अपने आप आता है economy को जादा नीचे की तरफ लेके चाता है तो it is the opposite of deflation obviously बिल्कुल opposite है which seeks to return the economy back down to the long term trend और deflation disinflation से बिल्कुल different है as the letter implies decrease in the level of inflation whereas on the other hand deflation implies negative inflation negative inflation means rate of inflation में कमी करना तो I hope सब को समझ में आ गया होगा और मेरे चैनल को like और subscribe ज़रूर करिये और अगर कोई problem आती है तो आपको comment box में अपना question डाल सकते हैं आपने वात